नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. महाराष्ट्र में सियासी संकट लगातार गहराया हुआ है। बीते साल 2022 में शिवसेना के प्रमुख रहे और मुख्यमंत्री के पद पर रह चुके उद्धव ठाकरे संग बगावत की 40 विधायकों ने और आज 40 बागी विधायक उन्हें तमाम बड़ी बड़ी चुनौतियां दे रहे हैं। यहां तक कि देखा जाए शिवसेना पार्टी का नाम और चुनाव चिन्ह भी अब उनसे छीना जा चुका है मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के गुट की तरफ से, क्योंकि चुनाव आयोग ने 17 फरवरी के दिन अपना अंतिम फैसला सुनाया कि एकनाथ शिंदे गुट की शिवसेना पार्टी का नाम है और चुनाव चिन्ह है। ऐसे में देखा जाए अब शिवसेना की तमाम प्रॉपर्टीज पर कहीं ना कहीं नजरें बनी हुई हैं। शिंदे गुट की ये दावा किया गया, लेकिन शिंदे ने तमाम खबरों को अब खारिज कर दिया है। उनका कहना है कि अब इन तमाम प्रॉपर्टीज से उन्हें कोई भी मतलब नहीं है, उन्हें बाला साहेब ठाकरे जी की छवि पर ध्यान देते हुए उनकी रणनीतियों पर चलना है। अब देखा जाए तो यहाँ पर सवाल खड़े होते हैं आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर, जिसके बारे में हम बात करेंगे हमारे सहयोगी दीपक से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है। तो सवाल यहाँ पर दीपक ये है कि लोकसभा चुनाव भी 2024 में होंगे, 2024 में महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव भी हैं, तो इन विधानसभा चुनाव के साथ साथ लोकसभा चुनाव भी उद्धव के लिए, एकनाथ शिंदे के लिए काफी ज्यादा मायने रखते हैं। ऐसे में देखा जाए तो मुख्यमंत्री पद को लेकर यहाँ पर इस वक्त संकट गहराया हुआ है, क्योंकि उद्धव ने साफ तौर पर कह दिया कि एक महिला को मुख्यमंत्री होना चाहिए, जिससे देखा जाए तो यहाँ पर उनकी पत्नी रश्मि ठाकरे का नाम सामने आया, अजीत पवार का नाम सामने आया, सुप्रिया सुले, सुषमा अंधारे भी हैं। वहीं दूसरी ही तरफ आज एकनाथ शिंदे ने साफ तौर पर कह दिया, जब उनसे पूछा गया कि मुख्यमंत्री पद का दावेदार आखिरकार कौन होगा, क्योंकि रेस में यहाँ पर उप मुख्यमंत्री DevendraFadnavis भी हैं, उनका कहना रहा कि ये तो जनता ही तय करेगी। तो जनता के लिहाज से अगर गौर किया जाए तो उद्धव ठाकरे की सरकार इतनी कामयाब होती हुई नजर नहीं आई। तो आपको लगता है कि रश्मि ठाकरे को यहाँ पर अगर आगे किया जाएगा तो रश्मि ठाकरे खरी उतरती हुई नजर आ सकती हैं?
देखिए, इस बार ऐसा मौका बनना है जब यहाँ पर विपक्ष को एक ऐसे कहीं ना कहीं चेहरे की आवश्यकता रहेगी जो काफ़ी एक्सपीरियंस हो, और ऐसे में कहीं ना कहीं अजीत पवार सही दावेदार रह सकते हैं, क्योंकि लोकसभा चुनाव पहले होगा, विधानसभा चुनाव बाद में होगा, क्योंकि महाराष्ट्र में विधानसभा साल के अंत में होता है और शुरुआत में यहाँ पर लोकसभा चुनाव होता है, जैसे कि हमने पिछले साल भी देखा था 2019 में। ठीक उसी तरीके से बात आपने रश्मि ठाकरे करी, अगर रश्मि ठाकरे पर कोई बयानबाजी करेगा तो कहीं ना कहीं वो उस पर खुलकर बातें नहीं रख पाएंगी, वो थोड़ा एक्सपीरियंस की कमी छलकेगी, क्योंकि बयानबाजी करने की जब बात आएगी तो अजीत पवार एकदम प्रबल नेता हो सकते हैं। रश्मि ठाकरे को एक बड़ा फेस बनाकर उतारा जा सकता है, क्योंकि डिप्टी CM की भी आवश्यकता पड़ती है कि गृह गृह मंत्री के पद भी बड़े बड़े बांटे जाते हैं कैबिनेट के अंदर, तो उनका भी ध्यान रखना होता है, तो वहां पर उनकी मौजूदगी बहुत अहम हो सकती है। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल दें कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में मैनपुरी सीट को लेकर यहाँ पर डिंपल यादव को आगे कर दिया था, लेकिन लड़ाई वहाँ पर योगी, अखिलेश, शिवपाल के बीच ही थी और डिंपल यादव अपनी जीत का रास्ता तय करती नजर आई, क्योंकि शिवपाल ने तो रघुराज सिंह शाक्य को आड़े हाथ ले लिया था, लेकिन वहां दूसरी तरफ डिंपल यादव पूरी तरीके से सुरक्षित थी। ठीक उसी तरीके से अगर रश्मि ठाकरे आती है तो एकनाथ शिंदे भी थोड़ी नरमी बरतते नजर आएंगे, बयानबाजी में फडणवीस भी थोड़ी नरमी बरतते नजर आएंगे, क्योंकि महाराष्ट्र की सत्ता में अभी तक कोई महिला मुख्यमंत्री नहीं आई, तो यहाँ पर वो बड़ा खेल हो सकता है कि अगर सत्ता परिवर्तन का बदलाव का लहर चल रहा है तो बदलाव कुर्सी पर भी होना चाहिए, हर बार पुरुष ही क्यों, महिला आगे आ सकती है। जी
रणनीतियों पर अगर गौर किया जाए तो देखिए यहाँ पर शिवसेना का जो उद्धव गुट रहा है, यहाँ पर तो राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन है, तो क्या कांग्रेस की कोई रणनीति यहाँ देखने को मिलेगी कि लोकप्रिय चेहरे को आगे किया जाए और मुख्यमंत्री ऐन मौके पर किसी दूसरे को बना दिया जाए?
जी देखिए, इस बार कांग्रेस की रणनीति काफ़ी अहम रहेगी क्योंकि कांग्रेस पार्टी संगठन के साथ आगे बढ़ रही है, तो कांग्रेस के आला कमान जो फैसला सुनाएंगे वहां पर यह फैसला आएगा। ना सिर्फ यहाँ पर बड़े बड़े नेता जिसमें नाना पटोले का नाम सामने आता है, यही सब नहीं, इस बार तो मल्लिकार्जुन खड़गे भी रणनीति बनाने के लिए आएंगे। तो शरद पवार के साथ खड़गे नजर आएंगे, सोनिया नजर आएंगी, राहुल नजर आएंगे, प्रियंका भी आ सकती हैं कई रैलियां करने के लिए क्योंकि उनको भी सत्ता चाहिए। जैसा कि झारखंड में हमने देखा वहां पर भी गठबंधन की सरकार है, लेकिन राहुल और सोनिया प्रियंका वहां फिर भी जाते हैं भले ही कुछ सीटों पर हो। तो ऐसे में यहाँ पर इस बार अहमियत काफ़ी रहेगी और महिला को आय करते तो अच्छी बात है, वरना अजीत पवार आपके पास बेहतरीन दावेदार हैं।
तो आपको क्या लगता है 2024 में आखिरकार महाराष्ट्र में किसकी सरकार हो सकती है?
देखिए, महाराष्ट्र में शिंदे फडणवीस के आसार ज़्यादा नजर आ रहे हैं क्योंकि उनकी सरकार के पूरी तरीके से अभी तक समर्थन में यहाँ पर सारी बातें नजर आ रही है। क्योंकि अगर भले ही शिंदे फडणवीस को हटा दिया जाए, उनके खिलाफ जो बयानबाजी हो रही है शिंदे को हटा दिया जाए, लेकिन फिर भी बाकी विधायक जनता की नज़र में आज भी सुरक्षित हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि दीपक ने यहाँ पर अपनी बात रखी, अब देखना ये दिलचस्प होगा क्या वाकई में यहाँ पर rashmi thackeray को आगे किया जाएगा। अगर आगे किया जाता है तो क्या rashmi thackeray eknath shinde को चुनौती दे पाने में कामयाब होंगे? क्योंकि शिंदे पर अब कहीं ना कहीं पीएम मोदी की मेहरबानी देखने को मिल रही है। दूसरी ही तरफ यहाँ पर DevendraFadnavis को भी आगे किया जा रहा है। देखना होगा कि आखिरकार 2024 के विधानसभा चुनाव में किसकी जीत होती है और मुख्यमंत्री का जो ताज है वह किसके सर पर सजता है। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है ये आप बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।